हेलो इस वीडियो में हम लेप्ट, मिड, राइट, एंड लेन फंक्शन के बारे में जानेंगे तो यह हमारे पास यहां पे नेम लिखे हुए है और साथ में यह नंबर्स है इसमें हम left function, mid function, right function और len function के बारे में यहाँ पे जानेंगे तो सबसे पहले हम left function के बारे में जानेंगे अगर हमें left side से जितने character चाहिए उतने character हम left function के दवारा निकाल सकते हैं यह दिखो यहाँ पे name लिखा हुआ है तो name में जितने हमें यहां पे left side से correct चाहिए तो यहां पे हम left function के दवारा इसको निकालेंगे तो इसको निकालने के लिए यहां पे हम click करेंगे click करने के बाद equal to यह लिखा लिखने के बाद यहां पे left formula यूज़ करेंगे यह left यहां पे आ जाएगा निचे यह यहां पर double click किया, left आ गया, आने के बाद यहां पर दिये गया है text तो इसके बाद हम क्या करेंगे, यहां पर text select करेंगे यह text यहां से हमने left side से character n कालने है, यहां पर click किया यह Cell name आ जाएगा, A3, यह A3 cell name आ गया इसके बाद कोमा दिया गया है तो हम कोमा लगाएंगे यह कोमा लगाया कोमा लगाने के बाद यहां पे दिया हुआ है number of character, कितने character हमें चाहिए तो हमें यहां पे 4 character चाहिए, यह लिखो 1, 2, 3, 4 यह 4 character हमें left side से चाहिए तो हम यहां पे लिखेंगे 4, यह 4 लिखा लिखने के बाद bracket बंद करेंगे, यह bracket बंद की बंद करने के बाद enter प्रेस करेंगे, यह enter प्रेस किया, तो यह देखो यहां पे left side से 4 character यहां पे आगे है, यह देखो 1, 2, 3, 4, यह 4 character जो है, left side से है यह यहां पे आगे अगर हमें सभी से चाहिए तो हम क्या करेंगे यहां पर क्लिक करेंगे और यह दिखो इसको नीचे ड्रैग करेंगे यह ड्रैग किया ड्रैग करने के बाद यह दिखो सभी के यहां पर 4 क्रेक्टर आ जाएंगे यह अमेत यहां पर लिए गया है यह 4 character है यह 4 character आगे आगे जतिन है तो यहाँ पे यह लिखो JATIN जतिन तो यहाँ पे JATI और यहाँ पे 4 character यहाँ तक यह count किया है आगे N यहाँ पे नहीं आया हुआ है अगर हम इसको N को यहाँ पे add करना जाते हैं तो हम के करेंगे यह आँ पर डबल क्लिक करेंगे डबल क्लिक करने के बाद यह आँ पर लिखा हुआ है यह आँ पर हम 5 करेंगे यह देखो 5 किया 5 करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे एंटर प्रेस करने के बाद यह देखो जतिन यह आँ पर आ जाएगा इसके वाद अगले में ये भी four character यहां पर आई हुए है ये देखो ये number है तो ये four number यहां पर आगया है इसके वाद निचे इसके भी four number आगया है ये भी निचे इसके भी four number आगया है इसके वाद है mid function तो mid function का use हम तब करते हैं जब हमें middle से character निकालने उटते हैं तो इसको कैसे निकालेंगे जैसे ये कुमार हमें यहाँ पे चाहिए और ये जो middle में है ये चाहिए तो इसको निकालने के लिए हम यहाँ पे click करेंगे क्लिक करने के बाद यहां पे equal to लिखा equal to लिखने के बाद यहां पे middle लिखेंगे यह middle लिखा यहां पे double click करेंगे double click किया double click करने के बाद यह आगे दिया गया text तो हम यह text को select करेंगे कि कहां से हमने यहां पे middle से यहां से character को निकालना है तो इसको select करेंगे यहाँ पर click किया यह text यहाँ पर आ जाएगा A3, cel name यह आ जाएगा यह देखो A3, यह cel name यहाँ पर आ गया है इसके बाद दिया गया है comma तो हम यहाँ पर comma लगाएंगे comma लगाने के बाद आगे दिया गया है start number तो start number कहां से हमने यह character चाहिए तो इसको start number कहां से है तो इसको count करेंगे ये दिखो 1, 2, 3, 4 और ये जो है बीच में space इसको भी count किया जाएगा 5 और ये 6 ये जो है 6 position पे है character तो यहाँ पे लिखेंगे हम 6 ये 6 लिखा 6 लिखने के बाद है number of character कितने number of character चाहिए ये दिखो यहाँ पे लिखा हुए number of character तो number of character हमें कितने चाहिए 1, 2, 3, 4, 5 तो यहाँ पे 5 number of character चाहिए तो हम यहाँ पे लिखेंगे कॉमा लगा के ये कॉमा लगाया और इसके बाद 5 लिखा 5 लिखने के बाद ये bracket बंद है तो यहाँ पे हम bracket को बंद करेंगे इसके बाद enter प्रेस करेंगे enter प्रेस करने के बाद ये दिखो ये जो है middle से ये कुमार यहाँ पर आ जाएगा तो mid function के दवारा हम यहाँ पर middle से character को निकाल सकते हैं इसके बाद सभी के लिए यहाँ पर apply करना है ये mid function तो यहाँ पर click करेंगे और इसको three four five इसके बाद ये दिखो यहाँ पर ये जो है ये यहाँ पर five character आ रहे है यहाँ भी five character है और ये जो है यहाँ पर four character आ रहे है के यू एम ए आर यहाँ पर नहीं आ रहे है हमने यहाँ पर formula लिखा था six तो six से start है तो six से यहाँ पर start किया हुआ है तो यह देखो 1, 2, 3, 4, 5 और यह space 6 तो space यहां से spaces ने count किया हुआ है निचे यहां पे row hit तो यहां भी 1, 2, 3, 4, 5 और यहां से यह space से start किया हुआ है तो इसी लिए यहां पे kuma यहां पे कुमार नहीं आया kuma आया तो इसको अगर हम यह करना जाते हैं तो हम क्या करेंगे यहां पे double click करेंगे double click करने के बाद यहां पे 6 दिया हुआ है 6 के बाद यहां पे 7 लिखेंगे यह देखो 7 लिखा 7 लिखने के बाद enter प्रेस करेंगे enter प्रेस करने के बाद यह देखो कुमार यहां पे आ जाएगा इसी प्रकार ये नीचे इसको भी ऐसे करेंगे यहाँ पर डबल क्लिक किया यहाँ पर 6 की जगा यहाँ पर 7 लिखा यह 7 लिखा है, एंटर प्रेस किया तो यह कुमार यहाँ पर आ जाएगा इसके बाद यह नमबर है तो number भी ये 6 position से ये count किये हुआ है ये देखो पहले जो number है इनको छोड़ा हुआ है कितने छोड़े हैं यहाँ पे 5 number यहाँ पे ये देखो इसको double click करेंगे तो यहाँ पे 6 से counting start की हुई है तो हम यहाँ पे 6 number देखेंगे 1, 2, 3, 4, 5 और 6 ये 5 ये यहाँ से आएगा और यहाँ से हमारे पास कितने character आएंगे ये 5 character आएंगे ये देखो 5, 8, 7, 1, 2 ये 5, 8, 7, 1, 2 ये 5 character यहाँ पे आगे इसी प्रकार ये आगे आगे है तो इस तरह से हम यहाँ पे mid function के दवारा middle के character को यहाँ पे निकाल सकते हैं इसके बाद अगले function को करेंगे यहाँ पे click किया click करने के बाद equal to ये लिखा लिखने के बाद अब right side से हमें character चाहिए यहाँ से चाहिए तो यहाँ से कितने character चाहिए जैसे यहाँ पे right लिखेंगे ये right निच्छे आ जाएगा ये देखो यहाँ पे double click किया right आ गया right से यहाँ पे दिए गया text इस तो text यहाँ से चाहिए यहाँ पे click किया ये cell name यहाँ पे आ जाएगा A3 इसके बाद number of character कितने चाहिए तो ये देखो कितने character चाहिए हमें number of character तो यहां पर 1, 2, 3, 4, 5, 6 यह शर्मा में 6 करेक्टर हैं यहां पर तो कॉमा लगा के, यह दिखो कॉमा लगा हुआ है तो हम यहां पर कॉमा लगाएंगे और इसके बाद यहां पर 6 लिखेंगे 6 लिखने के बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे Enter प्रेस करेंगे तो यह देखो शर्मा राइट साइट से यहां पे आ जाएगा है यह देखो शर्मा यहां पे आ गया है अब सभी के लिए हमने यह निच्छे अपलाई करना है तो यहां पे क्लिक किया और यहां पे डबल क्लिक किया यह देखो सभी के लिए यहां पे अपलाई हो गया यह जो ह यहां तक आया हुआ है यह तक हमें BH भी चाहिए साथ में तो यह हमने BH यह भी यहां पर आड़ करना है तो आड़ करने के यह हम क्या करेंगे यहां पर डबल क्लिक करेंगे और यहां पर 6 की जगा हम 8 लिखेंगे यह 8 लिखा इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे यह लिखो यह यहां पे भारतवार यह लिखा हुआ यहां पे आ जाएगा इसके बाद यह six number right side से आ गया है यह रेको one two three four five और यह six यहां से start है तो यह आ गया है यह right side से इसी परकार यह निच्छे number आ गया है right side से इसके बाद जो अगला function है वो है land function तो land function हमें यह numbers बताता है कि text string में कितने numbers है यह हम यहां पे इसकी length बताएगा तो इसको हम यहां पे करेंगे यहां पे click किया click करने के बाद equal to यह लिखा लिखने के बाद यहां पे length formula लिखेंगे यहां पे alien यह लिखा यहां पे double click किया double click करने के बाद आगे दिये गया text तो text जो है हम इसको select करेंगे यहाँ पे click किया यहाँ पे click करने के बाद इसको bracket को बंद करेंगे bracket को बंद करने के बाद जब हम enter प्रेस करेंगे तो यह जो text string है इसमें कितने character है with space साथ में space को भी यह count करेगा यह हमें total करके हमें यहां पर बता देगा यह रिको enter press किया enter press करने के बाद यह रिको यहां पर यह बता रहा है कि यह जो length है text string की यह 17 है अगले की कितनी है यहां पर इसको click करेंगे और यहां पर double click किया double click करने के बाद यह रिको अगले की यह भी 17 है इसके बाद अगले के यहां पे 20 है इसके बाद अगले के यहां पे 18 है इसके बाद यह जो नंबर से इनकी length जो हो है यहां पे 10 10 10 है तो इस वीडियो में हमने left function के बारे में mid function के बारे में right function के बारे में और land function के बारे में जाना अगर आपको मेरी यह वीडियो अच्छी लग नहाँ कर दो